Hey, hello everyone, welcome back to my channel Star tarot guide 1111। मैं लेके आ गई हूँ आप लोगों की रीडिंग, वो अकेले में आपको लेकर क्या सोच रखते हैं। ओके, सो कैंडल को मैं जला लेती हूँ गाइस, और चलो मैंने दिवाली का डेकोरेट कर लिया है। कैसा लग रहा है ये दिया ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में, ठीक है। मैंने इसे कलर किया है। ओके, छोटे छोटे काम हाथों से करना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है जब आप उनसे अपने घर को डेकोरेट करते हो, वो भी स्पेशल डे पे, है ना। तो इस वीडियो को आप लोग जहाँ से भी देख रहे हो, जब भी देखोगे, टाइमलेस है, सबके लिए है। सो चलो, ओके, सो मैंने जला लिया है कैंडल को गाइस। आप आपके पार्टनर के प्रति फोकस कीजिए। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड करें मेरे व्यूअर्स के पार्टनर अकेले में क्या सोचते हैं, मेरे व्यूअर्स को लेकर क्या सोचते हैं, क्या सोच रखते हैं। ये काफ़ी नॉटी सा फीलिंग्स लग रहा है मुझे और काफ़ी मज़ेदार सा फीलिंग्स इस पर्सन की तरफ से मुझे गेन हो रही है गाइस। ओके ओके ओके, आप इनके तरफ देख नहीं रहे हो क्या? आपने इन्हें ब्लॉक कर दिया है क्या? बहुत गुस्से में है, एग्रेसिव एनर्जी, ठीक है। इनको लग रहा है ना queen of swords in reverse, जैसे कि आपने इनको अपनी पावर में आ गए हो और अपना पावर दिखाना भी नहीं चाहते हो, कुछ नहीं दिखाना चाहते इस पर्सन को। भले ही आपको हिम्मतदार समझे, भले ही ये आपको वीक समझे, आपको कोई फर्क नहीं पड़ता। आप आगे बढ़ चुके हो अपने लाइफ में। इतनी ज़्यादा तकलीफ इस पर्सन की तरफ से आपको मिला है, अनक्लैरिफिकेशन, अनक्लैरिफाइड आप रहे हो, ना तो आपको कभी कुछ समझाया है, ना तो आपको कुछ समझ में आया है, इसलिए आपने इस चीज़ को छोड़ के हार मान के शायद लाइफ में मूव ऑन कर गए हो। तो आप जो चुप हो गए हो ना, कहीं ना कहीं इससे पर्सन को बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है। दूसरों की खुशी देखी नहीं जाती, नहीं देखी जाती, नहीं देखी जाती। आप यही चाहते थे ना ये आपको छोड़ दे, तो छोड़ दिया है, अभी खुश रहो। पर इनमें भी इनको चैन नहीं, ठीक है। वो मेरी नींद, मेरी चैन मुझे लौटा दो, आप ही पे लग रहा है वो सारा सब कुछ, ठीक है, कि आप ही इनके विश फुलफिलमेंट हो, आपसे ही इनका दिन बनेगा, आप ही हो तो सब कुछ है। ऐसा क्यों लग रहा है? पागलों की तरह आपके पीछे भाग रहा है पर्सन। सोचते हैं, थॉट करते हैं इतना ज़्यादा आप लोगों के सिचुएशन को लेकर, कनेक्शन को लेकर ना मैनिफेस्ट करते हैं, बहुत जोर कदम से मैनिफेस्टेशन चल रही है। सोल कनेक्शन हो सकता है, सोल लेवल पे कनेक्टेड करो आप लोगों के सोल को तो डेफिनेटली पुराना रिश्ता, पास्ट लाइफ कनेक्शन हो सकता है आप दोनों का। कहीं कोई इवेंट में आप लोग मिले हो, शादी में मिले हो, रिश्तेदार के यहाँ पर मिले हो, या फिर ऐसा हो सकता है कि ऑनलाइन के थ्रू आप लोगों के एक दूसरे के साथ परिचय हुआ है, किसी दोस्त के थ्रू हो सकता है, ठीक है। डेफिनेटली आप लोग मिले हो, पर पर्सन को अभी आपको मिलने से ज़्यादा खोने का डर लग रहा है। इन्हें लग रहा है कि ये पर्सन अगर अभी नहीं गए तो कभी इनको मौका नहीं मिलेगा, ठीक है।
काफ़ी नॉटी नॉटी सा फीलिंग्स करते हैं रात को जब भी सोचते पर्सन आपको लेकर you know एक इमोशनल इमोशन को बयां करना चाहते हैं। डेफिनेटली ये पर्सन कभी कभी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं गाइस आपको लेकर। आप भी शायद ये फील करते हो आपके पार्टनर को लेकर एडिक्शन है, इनके माइंड में एडिक्शन है आपको लेकर। सेक्सुअली ये पर्सन आपको डिज़ायर करते हैं, फुलफिलमेंट करना चाहते हैं आपके साथ, कुछ सेक्सुअल कनेक्शन ये पर्सन आपके साथ करना चाहते हैं, इनके मन में अंदर तो है गाइस। ये आपके पास्ट लाइफ के हस्बैंड हो सकते हैं, वाइफ हो सकते हैं, प्रेमिक हो सकते हैं, जिनके साथ आपका फिजिकल कनेक्शन था। ये कोई ऐसा पर्सन घूम के आया है आपके लाइफ में। डेफिनेटली ये कार्मिक थे, पर धीरे धीरे शायद कर्मा हट रहा है तो सोलमेट की तरफ बढ़ रहा है आप लोगों का रिश्ता, ऐसा भी लग रहा है। मैनिफेस्टेशन चल रही है। मुझे क्यों लगा, मैंने जब इस एक कार्ड को मैं पॉपअप करके बैठती हूँ जिससे कि मुझे एनर्जी मिलती है, तो मैंने मैनिफेस्टेशन का कार्ड रख दिया गाइस आज, और रीडिंग में भी वही आया। ठीक है, इंट्यूशन काम किया, मैंने रख दिया। कुछ और कार्ड भी रख सकते थे, कोई गॉडेस का कार्ड भी रख सकते, पर मैंने ढूंढ ढूंढ के मैनिफेस्टेशन का ही कार्ड रखा। इस पर्सन को फिलहाल के लिए फील हो रहा है आप लोगों की रिश्ते में केमिस्ट्री थी, जो कि ये पर्सन कभी सोच नहीं पाए, समझ नहीं पाए, ये सोचना चाहते भी नहीं थे पास्ट में। ठीक है, ये पर्सन बिल्कुल भी सोचने की मूड में नहीं थे। ये पर्सन को ऐसा लगता था कि ये तो बहुत स्पेशल है, इनको तो लोग प्यार करेंगे ही। ठीक है, ये ठीक है, कोई बात नहीं, आप तो इनके लिए हो ही, आपका आप कहाँ जा रहे हो, आप इस पर्सन को छोड़ के कहीं नहीं जाओगे। पर चीज़ें जो इस हद तक बदल जाएंगी, आपके अंदर जो एक पॉजिटिव चेंजेस आएंगे, इनको दूर दूर तक ट्रस्ट मी गाइस कोई अंदाज़ा नहीं था, कोई भी अंदाज़ा नहीं था। आप जब इनसे बिछड़े थे, इनको लगता ये तब पागलों की तरह अपने लाइफ के पीछे डेफिनेटली भागते चले जा रहे थे, ना कि आपके ऊपर क्या बीत रहा था ये सोचने समझने का टाइम इस पर्सन के पास था। ये अपने लाइफ में मगन थे, आपको कई बार बुला के अपने कामों पे लगा के आपके साथ रिलेशनशिप को इन्होंने ना you know seriously नहीं लिया कि शादी, मैरिज, प्रपोज प्रपोजल इनके साथ नहीं, नहीं ऐसा कुछ। या फिर मेंटल कॉन्फ्लिक्ट आप लोगों में बहुत ज़्यादा था, एक दूसरे को डाइजेस्ट नहीं कर पाते थे, ये पर्सन बहुत ठगदा था, आप वो टॉलरेट नहीं कर पाते थे। तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो हुआ है जिसके कारण आपका जो विश्वास है इस पर्सन के प्रति तो उठ गया है, और डेफिनेटली आप अभी अपने लाइफ में रास्ते पे चल रहे हो, आपको लग गया है कि ये पर्सन मेरे लिए क्या करेगा, प्लेयर की एनर्जी, ठीक है, ये इन्होंने मेरे साथ मैनुपुलेट किया है, मैनुपुलेटिव गेम खेला है, ये पर्सन मेरे लिए कुछ करने भी नहीं आया था, ना तो इनके दिल में मुझे लेकर कुछ था। मैं पागल थी जो इनकी छोटी छोटी एफर्ट को बहुत बड़ा समझ रही थी, इनका प्यार समझ रही थी, इनकी मोहब्बत समझ रही थी, जबकि ऐसा कुछ था नहीं। ठीक है, आपका हौसला टूट चुका है गाइस। आप इस पार्टनर को लेकर सोचते तो हो, आज भी मन में दिल में आपकी ख्वाहिशें लगती है, पर विश्वास नहीं रहा।
पर चाहते हो मन ही मन कहीं ना कहीं आप मानो या ना मानो, ये पर्सन की तरफ से कोई कॉल मैसेजेस आए, ये भी कुछ अफोर्ट लगाए आपको लेकर, ठीक है। आप देखना चाहते हो दूर खड़े होके, जैसे कि ना आपका जी ठंडा हो जाएगा, जी हल्का हो जाएगा कि हाँ आज पूरा हो गया, आज मेरे साथ कुछ जस्टिस हुआ। तो आप चाहते हो ऐसा कुछ हो, ठीक है, डेफिनेटली। ये पर्सन सोचते हैं कि दो लाइनें लिख के, कौन सी वो दो लाइनें मैजिकल वर्ड लिख के भेजूं ताकि रिश्ता अच्छा हो जाए। बैलेंस बनाना चाहते हैं ये पर्सन आपके साथ। ये पार्टनर काफ़ी बैलेंस बना के चल भी रहे, इनको देख के ना आपको डेफिनेटली पता नहीं चलेगा। सोशल मीडिया में आप इन्हें स्टॉक करोगे तो आपको लगेगा कि ये तो बहुत अच्छे हैं, मैं ही खाली इनको लेकर सोच रहा हूँ, पागल बन रहा हूँ मैं खुद, जबकि ये पर्सन खुद अपने लाइफ में बहुत ज़्यादा बिजी है। ये पर्सन के लाइफ में कोई ना कोई ऑप्शन तो डेफिनेटली थे गाइस, जिसको ना मुझे लगता है आपको आपके लाइफ में ये पर्सन इन एंड आउट करते थे। आप जब भी इनको कुछ पूछने जाओगे ना, ये ऐसा एक बाउंड्री क्रिएट करके रखे थे, आप इनको कुछ बोल नहीं सकते, इन्हीं के हिसाब से रिश्ता चलेगा, जब चाहा आया जब चाहा गया, ठीक है। बोलोगे तो ये तुरंत खुद को सेव कर लेंगे, आपको दोषी ठहराएंगे, तुरंत खुद को प्रोटेक्ट कर लेंगे और आपको कुछ अनाप शनाप बोल देंगे या फिर आपको ब्लॉक कर देंगे जो जो जगह से आप लोगों की कनेक्शन बन रही है, हो रही है बातें, ठीक है, और पीछे की तरफ मुड़ जाएंगे। कई दिन तक तो ये पर्सन नहीं दिखेंगे, फिर कभी ना कभी ये पर्सन सोल कनेक्शन फील करेंगे और आ जाएंगे आपके लाइफ में। ऐसा ही होता चला आया है, ये बहुत ही क्लियर है। अगर आप लोगों के अंदर कोई सिचुएशनशिप रहा, एक दूसरे को मिलने का ज़्यादा मौका नहीं मिला ना, तो डेफिनेटली पर्सन ने बहुत ज़्यादा अपने पीछे आपको घुमाया है। There is something between us, आप आओ, पर आप आए तो ये पर्सन गायब हो गए, या फिर ये पर्सन ने शायद, अगर रोमांटिक रिलेशनशिप की बात हो रही है तो इन्होंने शायद आपको प्रपोज किया था, फिर ये आप जब आप शायद इस पर्सन के प्रति तब इंटरेस्टेड नहीं थे, इंटरेस्ट नहीं रखते थे, जब आप इनसे इमोशनली कनेक्टेड हुए ये पर्सन भाग गए, अपने कदम को पीछे कर लिया ये पर्सन ने। ये वही पर्सन है जो कोल्ड डिटैच छोड़ के आपको चले गए थे ना, वो अकेले में आपको लेकर सोचते हैं, आने के बारे में सोचते हैं। पर्सन काफ़ी रिजेक्टेड फील कर रहा है इस वक्त, आपके आपको काफ़ी हाई रिगार्ड में देख रहे हैं, आपको काफ़ी पोजीशन में देख रहे हैं, पावर में देख रहे हैं। आपको उन्हें लग रहा है कि ये जो फालतू बातें इन्होंने पिछले बहुत ज़्यादा कहाँ कहाँ क्या क्या बातें सेट करनी है, मैनिपुलेट करनी है, पहले तो इन्होंने कर लिया आपका ब्रेन वॉश, पर अभी इतनी आसान नहीं होगी। पुराना तरीका पर्सन अपनाने जाएंगे तो खींच के लगेगी दो झापड़। मैं बोलने पे मजबूर हो रहा हूँ गाइस, मुझे बोलना तो ऐसा नहीं चाहिए किसी भी पर्सन के बारे में, मुझे माफ़ करें अगर आप लोगों को बुरा लगा तो, पर डेफिनेटली ऐसा है, आपके अंदर वो पावर कहीं ना कहीं आ गया है कि आप इस पर्सन को नकार सकते हो। नो मीन्स नो, না মানে না। যেটা ঠকাচ্ছ সেটা ঠকাচ্ছ, আমি বুঝি তুমি আমাকে ঠকাও।
अगर ठगते हो ना, वो वाइब्स भी मुझे आते हैं। Have you any idea कि कितने दिन मैंने तुम्हारे लिए वेट किया है, कितना सोचा है, कितना दिल से मैंने तुम्हारे लिए रोया है, कितनी पल पल भर मैंने तुम्हारे लिए वेट किया है, हर जगह तुम्हें सोचा है, हर जगह देखा है, इसकी पेन जानते हो? जब कोई भी खराब बातें अनाप शनाप मुझे बोलते जाते हो, सोचते हो कैसा लगेगा, सोचते हो, सोच विचार है, कोई शर्म है, कुछ है, सोचते हो इसके बारे में? You don't have any idea कि मैं तुम्हें कितना चाहा, पर कितनी गिरू तुम्हारे आगे में। हद होती है ना, लिमिट होती है, मेरे भी कोई जज्बात है, उसको समझो पहले, उसके बाद मुझसे कोई मांगे रखना। तो कुछ इस इस तरीके के जज्बात आपके अंदर हो सकता है गाइस। आपके पार्टनर अकेले में ना बैठ बैठ के जैसे ना आप क्या कर सकते हो उसको इमेजिन करते हैं, ड्रीमी वर्ल्ड में जीते हैं वहाँ जहाँ पर ये पर्सन आपसे डेली का डेली माफ़ी मांगते रहते हैं, डेली का डेली प्यार करते रहते हैं, ठीक है। कुछ इस टाइप की कनेक्शन हो सकती है। गुस्सा हो जाते हैं कि आपके साथ रिश्ता क्यों नहीं जुड़ रहा है, क्यों अकेला है, क्यों ईश्वर इनको थोड़ा सा मदद नहीं कर रहा है, कुछ इस टाइप की एनर्जी। इन्हें इनकी बान मन की बात अगर मैं पिक करूँ ना, प्लीज यूनिवर्स गाइड करे कि मैं जानता हूँ कि मुझसे क्या गलती हुआ है, मुझे इतनी ना कोसो, मैं ऐसा ही हूँ। मैं आऊँगा तो तुम्हें शायद अपनी दिल की बातें इतनी ज़्यादा गहराई से तुम्हें समझा ना पाऊँ, पर मुझे अकेल मुझे अकेला करके मत जाओ। मार लो, पीट लो, गाली दे लो, कुछ कर लो, कुछ भी करो मेरे साथ, पर मुझे छोड़ के मत जाओ। मैं जानता हूँ तुम मुझे प्यार करते हो, झूठ तो बोलो ही मत। तुम्हारा साथ चाहता हूँ, तुम्हें महसूस करना चाहता हूँ, फील करना चाहता हूँ। काश तुम ये समझ लो, काश तुम ये समझ जाओ। मैं बोलूँगा तो वही मेरे पास प्रूफ होगा, अगर नहीं मानोगे तो मुझे चले जाना पड़ेगा, क्योंकि मैंने काम ही ऐसा किया है। मैं तुम्हें फोर्स नहीं कर सकता, ना तो चाहता हूँ। आपके करीब आना चाहते हैं, आपको प्यार करना चाहते हैं, आपको महसूस करना चाहते हैं, किस करना चाहते हैं। होता है ना कि बहुत हग करना, बहुत टाइटली हग करना, अपने मन की बातें बताना, कहाँ मिलेंगे पता नहीं पर मिलेंगे। ड्रीमी वर्ल्ड में जीते हैं पर्सन, बहुत सोचते हैं इसके बारे में। आने वाले दिनों में पर्सन कोई ना कोई एक्शन लेंगे गाइस। कपल की एनर्जी, कोई भी देखो, मुझे यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि कोई भी अगर कुछ भी रहा ना इनके ज़िंदगी में, कोई भी इनको बोल दे, फैमिली रोक ले, कहीं और शादी करवाना चाहे, या फिर ये खुद मैरिड है तो छुप छुप के रिश्ता रखेंगे आपके साथ। ये आएंगे छुप छुप के क्यों, फ्रेंडशिप रखने, कुछ भी जो भी आप लोगों का सिचुएशन है, शादी का प्रपोजल बोल लीजिए, कोई भी सिचुएशन है, ये पर्सन आएंगे आपकी तरफ, आकर कोई ना कोई एक्शन वगैरह तो लेता हुआ मुझे नजर आ रहा है, ठीक है। ये आएंगे गाइस, डेफिनेटली आएंगे, अपने, अपने आप को बयां करने आएंगे। इन्हें लगता, ये इन्हें अच्छा नहीं लगता कि आपसे दूर दूर रहते हैं, आपको नहीं पता इनके बारे में कुछ, बहुत कुछ छुपा रहे, छुपाए हुए बहुत कुछ है। इस पर्सन को लगता है कि मैं जब इनका रिस्पॉन्सिबिलिटी ही नहीं ले पाऊंगा तो जाकर क्या करूंगा, पर आने वाले दिनों में ये जब भी ये दुविधाएं हट जाएंगे ना, पर्सन डेफिनेटली आकर कांटेक्ट करेंगे। वक्त लगे, टाइम लगे, स्लो है, स्टेगनेंट है, नो कॉन्टैक्ट है, पर डेफिनेटली नो कॉन्टैक्ट को तोड़ेंगे, चुप्पी तोड़ेंगे। ये चाहते हैं कि आप भी आपका चुप्पी तोड़ो गाइज, ये चाहते हैं आप भी इनको मनाओ, इक्वल गिव एंड टेक करो। ये पर्सन आपके पैर में गिर जाएंगे, ठीक है। कुछ इस टाइप की एनर्जी इनकी इस वक्त हो रखी है। हाँ, आएंगे तो पैर में थोड़ी गिरेंगे, मन की जज्बात है, ये इच्छाएं हैं, इस हद तक जाकर आपको फील कर रहे, सोच कर रहे, गिल्टी है, पर दिखा नहीं पाएंगे इतने आसानी से। है क्या, इतने आसान नहीं होते कि कोई इंसान झुक जाए। पर हाँ, धीरे धीरे आप लोगों में जब बात होगी ना, बॉन्ड बनेगी, डेफिनेटली आपके कदमों पे झुकने के लिए ना तैयार हो जाएगा। इन्हें लगेगा हर ओर से आपका विश्वास जीता जाए, हर ओर से आपको प्यार दिया जाए, स्पेशल फील करवाया जाए। आने वाले दिनों में टाइम स्पेंड करोगे, प्यार करोगे, सेक्सुअल कनेक्शन बनाओ, बनाओगे, एक दूसरे को फील करोगे, एक दूसरे के साथ बेड शेयर करोगे। अगर हस्बैंड के लिए देख रहे हो, वाइफ के लिए देख रहे हो, तो वाइफ लौटेगा, ठीक है। कुछ ना कुछ समाधान होते हुए नजर आ रहे। लीगल इशू है तो वो भी खत्म हो जाएगा। आप आपके हस्बैंड के द्वारा प्रेग्नेंट हो सकते हो, फीमेल अगर देख रहे हो तो। अगर मेल देख रहे हो तो आपके वाइफ की सारे कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ एंडिंग होगा। ये पर्सन को समझ में आएगा, आपका वैल्यू, आएंगे आपके साथ घर करने, घर बसाने, रिश्ते निभाने, प्रेग्नेंट हो जाएंगे आपके साथ, कोई ना कोई कनेक्शन इनके साथ आपका जुड़ेगा, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। अगर आप लोग सिंगल हो तो डेफिनेटली पर्सन के साथ आपका मैरिज होने के चांसेस है। कुछ ना कुछ ऑफर लेके आ रहे हैं, पेज की एनर्जी, पेज ऑफ कप्स की एनर्जी, कुछ ना कुछ ऑफर लेके पर्सन आपकी तरफ आ रहे हैं, कुछ ना कुछ देंगे ये पर्सन आपको जो कि आप डिजर्व करते हो, जो कि आपका डिजायर है। मैनिफेस्टेशन फुलफिल होगा। बहुत सोचते हैं इसके बारे में, आपको लेकर सोचते हैं, बहुत ज़्यादा सोचते हैं।
ठीक है, शायद किसी दोस्त के साथ आपको लेकर बात करते हैं, ऐसा भी हो सकता है। किसी दोस्त के साथ आपको लेकर बात करे, किसी के साथ, you know, ये पर्सन बिल्कुल भी किसी के मुंह से आपका बुराई नहीं सुन सकता। ये, ये अच्छाई आपके अंदर क्या है, आपके अंदर क्या स्पेशलिटी है, आप क्या चीज़ हो, आप इनको किस तरीके से प्यार करते थे, शायद किसी दोस्त को बोलते हुए नजर आ रहे गाइस, ये आप जान लो। ये पर्सन आपको स्टॉक करते हैं, देखते हैं, किसी दोस्त को शायद इन्होंने आपका तस्वीर दिखाया है या फिर इनके दोस्त जानते होंगे आपके बारे में, ऐसा भी हो सकता है। आपके रिसेंट फोटोज वगैरह पर्सन बहुत ज़्यादा चेक करते हैं। आप बदल तो नहीं गए, इनको डर लगता है आपको खोने का कि आएंगे तो रिजेक्शन में गिर जाएंगे, रिजेक्ट कर दोगे आप इन्हें, जिस तरीके से आपका हो रखा है, आपके जो औहदे हो रखे हैं ना, जो आपने गेन किया है, ऑब्वियसली आपको कोई ब्लेम नहीं कर सकता डेफिनेटली। तो इस पर्सन को भी ऐसा ही लगता है। सारे साइंस की एनर्जी मुझे यहाँ पर नजर आ रही है। बहुत अट्रैक्टेड है, पैशनेट हो रहे पर्सन इस वक्त आपको लेकर, ठीक है। रात रात भर यही आपको लेकर सोचते रहते हैं, आपके साथ बात करते रहते हैं, मन ही मन ड्रीमी वर्ल्ड में जीते हैं। मैंने क्या कहा, मैनिफेस्ट कर दे रहे हैं आपको, पर इनको देख के आपको नहीं लगेगा। बहुत ज़्यादा कंट्रोलिंग एनर्जी में है कि अभी वक्त नहीं है, नहीं जाते, अभी वक्त है, नहीं जाते, अभी वक्त नहीं है, नहीं जाते हैं। खुद को संभाल के रखे हैं, पर ज़्यादा दिन तक भाग नहीं पाएंगे। डेफिनेटली ऑब्स्टिकल्स हटा के पर्सन को आना ही पड़ेगा। इन्हें पता है कि इन्हें खुद कोई ना कोई एक्शन लेना पड़ेगा, ठीक है। कैंडल को मैं बुझाती हूँ गाइस, आप लोग कोई विश मांग लो ताकि मैनिफेस्टेशन फुलफिल हो जाए आप लोगों का। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड करें मेरे व्यूअर्स के जो जो भी मैनिफेस्टेशन है वो फुलफिल हो जाए गाइस। मैंने कैंडल को बुझा दिया, I hope आपने मांग लिया हो। पॉज करके भी मांग सकते हो गाइस, ठीक है। चलिए देखते हैं कि इनका एनर्जी क्या है। प्लीज यूनिवर्स गाइड करे मेरे, ये, ये कब तक आएंगे, क्या चाहते हैं इनके पार्टनर, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर क्या चाहते हैं। ट्विन फ्लेम टेलीपैथी, मैंने क्या कहा, टेलीपैथी के लिए कनेक्टेड हो आप, जो बात नहीं कर रहे हो ना ये पर्सन, आप जो भी सोचते हो आपके पार्टनर तक वो इशारे बोल लीजिए, वो चीज़, वो मैसेजेस जाते हैं। स्टेबिलिटी, पर्सन स्टेबिलिटी देना चाहते हैं गाइस आपको, ठीक है, स्टेबिलिटी देना चाहते हैं पर्सन आपको। सो, और एक देख लेते हैं, और एक ले लेते हैं, और एक ले लेते हैं। प्लीज यूनिवर्स गाइड करे, प्लीज यूनिवर्स गाइड करे। ओके, एक्सप्रेस your love. तो पर्सन आने वाले दिनों में आपको प्रपोज करेंगे गाइस, प्रपोज करेंगे। बॉटम ऑफ द डेक से वी हैव न्यू लव। इनके नीचे था, अ, third party situation. Third party situation की वजह से आप लोगों का रिश्ता टूटा है। यहाँ पर देखिए सेकंड चांस है, डिवाइन टाइमिंग, डिवाइन टाइमिंग में सब कुछ अनफोल्ड होगा, ठीक है। पर्सन आपके लाइफ में आएंगे, अपना प्यार न्यूली तरीके से शुरू करेंगे, ठीक है। सिंगल लोग देख रहे हो तो नया लव आपके लाइफ में आ सकते हैं।
या फिर आपके लाइफ में कुछ एंडिंग हुई है तो न्यू बिगिनिंग किसी और के साथ हो सकता है, या फिर मुझे ज़्यादा से ज़्यादातर लग रहा है कि आपके पास्ट पर्सन के साथ न्यूली लव आपका शुरू होगा, ये पर्सन आपको प्रपोज करेंगे, ठीक है। सेकंड चांस, ये पर्सन चाहते हैं कि आप इन्हें सेकंड चांस दो, सेकंड बार मौका दो ताकि आप लोगों की रिश्ता आगे बढ़ सके, आपसे दूर नहीं रहना चाहते हैं, ठीक है। सो, यह है रीडिंग, आई होप आपको पसंद आए, रेजोनेट हुई है। Don't forget to subscribe my channel और फेसबुक में फॉलो करना मत भूलना, Star tarot 1111। और फेसबुक से ना आप लोग जो लोग मुझे कांटेक्ट करते हो ना पर्सनल रीडिंग के लिए, तो गाइस मेरे व्हाट्सअप नंबर जो दिया हुआ है ना स्क्रीन पे, वहाँ से आप लोग डायरेक्ट व्हाट्सअप पे जाकर कॉन्टैक्ट कर लेना, वहाँ पर सारे मैसेजेस मिल जाएंगे। ऐसे तो आप लोग मैसेंजर में भी पूछोगे तो मैसेंजर में भी पूछोगे तो मैं बता दूंगी, पर व्हाट्सअप में डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हो इसी नंबर से, ठीक है। तब तक के लिए bye bye and take care.